नमस्कार, मैं आशीष पाठक आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Pariksha Plus में। चलिए, सभी लोगों का स्वागत है, वंदन है, अभिनंदन है। सभी लोग पूछ रहे थे कि सर एक बार आप Eligibility क्लियर कर दीजिए computer operator का कि क्या होगा और कौन कौन से लोग FORM भर सकते हैं, क्या क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन चाहिए, ओ लेवल के समकक्ष क्या आहारताएं चाहिए। वैसे भी हमने कल जब नोटिफिकेशन आया था तो आपको बता दिया था, लेकिन ऊपर ऊपर बता दिया था, लेकिन अब जो है आपको थोड़ा सा डिटेल में उसके बारे में परिचर्चा कर लेते हैं कि क्या क्या आपको कौन कौन से लोग FORM को भर सकते हैं, क्या आपकी एज क्राइटेरिया होनी चाहिए और एज में रिलैक्सेशन किनको किनको मिला है, तो Eligibility क्या है, syllabus क्या है, इन सब पर हम लोग परिचर्चा कर लेंगे और तैयारी आपको कैसे स्टार्ट करनी है। तो अगर UP police computer operator के आपका सपना है, तैयारी करना चाहते हैं, तो क्या Eligibility रहनी चाहिए, तो उसके बारे में हम चलिए देख लेते हैं कि क्या क्या आपको Eligibility रहना है। तो यहां ध्यान दीजिएगा, ये आपको दिख रहा होगा, ठीक है। तो टोटल जो पोस्ट है, जैसा हमने आपको बताया था, तो टोटल पोस्ट आपके 930 पोस्ट आपके आए हुए हैं। यहां देखिए 930 पोस्ट आपके आए हुए हैं। सैलरी की अगर बात करोगे तो सैलरी ये मान के चलिए कि आपकी 2400 ग्रेड पे की ये जॉब है, 2400 की 25,500 आपका बेसिक स्टार्ट होगा, बाकी 46% डीए मान लो, सब कुछ ले दे के आपके 38 से 40 के लमसम में बनेगा, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब आना इसमें टोटल पोस्ट देखो, अनरिजर्व का 381, 91 EWS, 249 अन्य पिछड़ा वर्ग, 193 अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति की 16, टोटल 930 पद आपके हैं, अच्छे खासे पद हैं UP police computer operator में। अब आहारता क्या चाहिए, इसके लिए एक चीज ध्यान रखिएगा कि आपका अगर इंटरमीडिएट जो परीक्षा है उसमें आपने फिजिक्स पढ़ा है, ठीक है, फिजिक्स पढ़ा है, भौतिक शास्त्र और गणित विषय पढ़ा है आपने, मैथ पढ़ा है। अब मैथ देखो, या तो आप पीसीबी पढ़े हो, बाद में math as a supplementary subject ले लिया हो, तभी भी आप चल सकते हो, कोई बात नहीं है, ठीक है। बाकी पीसीएम वाले तो होंगे ही एलिजिबल, लेकिन बार बार पूछते लगते हैं सर हमने फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी पढ़ा है। अगर आपने किसी सीबीएसई ओबीसी में होता है एक सब्जेक्ट अलग से भी आप एक्स्ट्रा ले सकते हो, अगर आपने मैथ लिया है, चाहे अलग से मैथ लेके पढ़ा है, तभी भी आप एलिजिबल होंगे computer operator में। तो इसके लिए बेसिक ये चीज चाहिए। साथ ही साथ भारत सरकार के electronics accredited in computer and communication DOEACC विभाग के कंप्यूटर में ओ लेवल की परीक्षा या सरकार द्वारा उसके समकक्ष मान्यता प्राप्त कोई अन्य परीक्षा उत्तीर्ण होना आवश्यक है। समकक्षता जो है वो शासनादेश 5 मई 2022 के परिशिष्ट 1 के अनुसार किया जाएगा, जो आपके शासनादेश जियो का आया था उसके अनुसार है और यहां पर दिया गया है। अब यहां पर ध्यान दीजिएगा कि यहां और अगर ये आपका 10+2 PCM और O level के साथ वो होना चाहिए eligibility प्लस, अगर वो नहीं है तो आपको प्राविधिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश से कंप्यूटर अभियंत्रण, है ना, और सूचना प्रौद्योगिकी IT या इलेक्ट्रॉनिक्स अभियंत्रण में डिप्लोमा या सरकार के द्वारा उसके समकक्ष मान्यता प्राप्त कोई भी अर्हता। उत्तर प्रदेश पॉलिटेक्निक में अगर आपने कौन कौन सी ब्रांच, CS, IT, है ना, और EC electronics, ये आपने रखा है, उसके बाद बोला मैं डिप्लोमा या सरकार के द्वारा उसके समकक्ष मान्यता प्राप्त कोई भी अर्हता, समझ रहे हैं। अब यहां बच्चे कह रहे हैं सर मेरा डिप्लोमा इंस्ट्रूमेंटेशन में है, डिप्लोमा इंस्ट्रूमेंटेशन में है, तो इंस्ट्रूमेंटेशन आपका किसका पार्ट है, ठीक है। इंस्ट्रूमेंटेशन पे बच्चों की जॉब लगी है computer operator में, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। तो इनमें जो ब्रांच है इनके समकक्ष कोई बात, जैसे इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन होता है, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन भी होता है, ठीक है, तो वो जो इसके समकक्ष ब्रांच होंगे वो मान्य होंगे, ठीक है। अब CS हो गया, CA हो गया, कंप्यूटर साइंस हो गया, और कंप्यूटर साइंस से रिलेटेड अगर कोई भी IT है तो है ही है, इसमें साफ साफ लिखा है। और इसी के समकक्ष कोई भी ब्रांच या यही ट्रेड किसी और द्वारा कराया गया हो तो वो मान्य होंगे, ये ध्यान रखिएगा, ठीक। तो अब ये इंस्ट्रूमेंटेशन पे तो यहां नहीं कहीं लिखा है, लेकिन पिछला एक जो पिछली बार, इससे पिछली जो भर्ती आई थी 16 वाली, उसमें इंस्ट्रूमेंटेशन वाले वर्क कर रहे हैं, उसमें वर्क कर रहे हैं, ये ध्यान रखिएगा। अब ये हो गया एक आहारता। उसके बाद से अब हम आते हैं यहां पर, देखो अब बीटेक वाले कहेंगे सर बीटेक वाले नहीं अलाउ है क्या? अरे बीटेक वाले तो ऑलरेडी अलाउ है, आप बिना पीसीएम के तो बीटेक करोगे नहीं, और जब पीसीएम कर लोगे तो जाहिर सी बात एक आहारता तो हो गई। अब बीटेक ओ लेवल के इक्विवेलेंट है ही है, अभी मैं दिखाई दूंगा वो शासनादेश, तो वो चीज तो ऑलरेडी आप एलिजिबल हो। अब इनकी आयु क्या है, 1/7/2023 तक आपकी 18 पूरी होनी चाहिए, 18 से 28 साल होना चाहिए। अब इनके साथ थोड़ा गलत हुआ है, हम 9 बजे एक रिलैक्सेशन लेके वीडियो लेकर आएंगे, इनको एज रिलैक्सेशन मिलना चाहिए, ये ध्यान रखिएगा, क्योंकि ये भर्ती काफी दिनों बाद आई है, ठीक है। बाकी आपके ओबीसी को, एससी को, एसटी को, इन सब को 5 साल का रिलैक्सेशन है, 5 ईयर का एज में रिलैक्सेशन है। तो अपर एज हो जाएगा 28 + 5, 8 5 13, मतलब 33 साल हो जाएगा, ठीक है, सबके लिए ये ध्यान रखिए। तो एज के बारे में मैंने बता दिया। अब परीक्षा जो होगा, एग्जाम पैटर्न क्या होगा आपका, तो एग्जाम पैटर्न जो होगा वो आपका एमसीक्यू मोड होगा और ऑनलाइन एग्जाम होगा।
2 घंटे का पेपर होगा, 160 प्रश्न होंगे, सामान्य ज्ञान के 40 प्रश्न होंगे, मानसिक अभिरुचि होगा, तर्क शक्ति, कंप्यूटर विज्ञान। तो ये आपके रीजनिंग के पार्ट के अंदर इतनी चीजें आएंगी, इनसे 40 प्रश्न होगा टोटल। कंप्यूटर विज्ञान से संबंधित आपके 80 प्रश्न होंगे 100 मार्क्स के। बाकी आपके यहां से जो अगर बात करें तो ये आपके हो जाएंगे 50 मार्क्स के, ये हो जाएंगे और 50 मार्क्स के ये हो जाएंगे। टोटल आपके 200 अंकों का पेपर होगा, 100 नंबर ये, 100 नंबर ये, इन दोनों को मिला के देखा जाए तो। और आपका 1.25 का एक क्वेश्चन 1.25 का है, निगेटिव मार्किंग नहीं है, ठीक है, निगेटिव मार्किंग नहीं है, ये बात ध्यान रखिएगा। और इसमें आपको पूरा 200 में से 40% मार्क्स लाना अनिवार्य है, जरूरी है, तभी आप पास माने जाओगे, ये ध्यान रखिएगा, तभी आप पास माने जाओगे, उसके बाद ही आपकी मेरिट बनेगी, ये चीजें ध्यान रखिएगा, ये है इसमें जरूरी बात। अब अगर हम बात करें, हाँ वही बोल रहा है कि यहां पर वो भी नॉर्मलाइज, और उसके बाद से इसकी आपकी क्या हो जाएगी, जब लिखित आप पास कर लोगे तो आपकी टाइपिंग टेस्ट होगा, और टाइपिंग में आपको क्या चाहिए, गति हिंदी की न्यूनतम 25 वर्ड चाहिए, हाँ 25 वर्ड। हिंदी टाइपिंग अगर हम बात करें तो हिंदी टाइपिंग में 25 वर्ड, ठीक है। यूनिकोड स्क्रिप्ट, यूनिकोड स्क्रिप्ट जैसे मंगल हो गया, ये वाले जो फॉन्ट होते हैं, तो मंगल पे टाइपिंग स्टार्ट कर दीजिए। आपकी यूनिकोड चाहिए 25 वर्ड हिंदी का, और इंग्लिश में भी टाइपिंग चाहिए 30 वर्ड पर मिनट। साथ साथ इसमें यह भी बता दिया है कि 85% एक्यूरेसी होना चाहिए, मात्र गलती 15% होगा, ठीक है, 85% एक्यूरेसी आपकी टाइपिंग में होनी चाहिए, ये सब आपको बता दिया गया है, है ना। तो ये चीज आप अपना टाइपिंग करते रहिए और ध्यान रखते रहिए कि क्या हमें करना है। मैंने एग्जाम पैटर्न बता दिया आपको, उसके बाद से टाइपिंग के बारे में बता दिया, एज के बारे में बता दिया। अब अगर हम बात करें कि जो ओ लेवल हैं, जो बीटेक वाले क्या कंप्यूटर ऑपरेटर भर सकते हैं, तो बीटेक वाले कंप्यूटर ऑपरेटर एकदम भर सकते हैं। यहां अगर आप देखोगे तो इसी का ओ लेवल के समकक्ष आहारता यहां पर दिया गया है, तो यहां साफ साफ दिया गया है आप कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए एलिजिबल हो, बीएससी IT, MCA, BTech और A level, B level, C level के कंप्यूटर कोर्स, ठीक है, ये सभी लोग एलिजिबल हैं, ये सभी ओ लेवल के समकक्ष माने जाते हैं, ठीक है, ओ लेवल के समकक्ष ये माने जाते हैं। स्नातक स्तर में अगर एक विषय आपने कंप्यूटर का कोई पढ़ा है तभी भी आप एलिजिबल हो। और जो इनके शासनादेश में ये देख रहे हैं कि जितने भी डिप्लोमा सॉफ्टवेयर, अगर आप 10+2 PCM से हो और ये सभी इसमें से कोई भी डिप्लोमा किए हो, ये डिप्लोमा बस ये ध्यान रखिएगा मान्यता प्राप्त, किससे मान्यता प्राप्त हो, किसी यूनिवर्सिटी से, AICTC से या नीलेट से, तभी आपका मान्य होगा। इन जितने भी आपके डिप्लोमा दिए गए इनमें से अगर आपने कोई किया हो, जैसे PGDCWD भी किया है और PGDCA भी आपने किया है तो वो भी मान्य है, ये ध्यान रखिएगा। ठीक, तो यह ADC ADCA किया है, DOP किया है, कोई भी आपने इसमें से डिप्लोमा किया है तो वो इस शासनादेश के अनुसार आप ओ लेवल के समकक्ष हैं। ठीक, तो बीटेक वाले तो मान्य हैं ही हैं, ये ध्यान रखिएगा आप सभी। ठीक है, बीटेक ऑल ब्रांच, ये आप इस शासनादेश के अनुसार कंफ्यूज मत होइए। बीटेक ऑल ब्रांच पहले जैसा नहीं रहा, यहां साफ साफ MCA/BTech A level B level C level के कंप्यूटर कोर्स, इनके बारे में बोला ये कंप्यूटर कोर्स, काफी बच्चे इससे कंफ्यूज हैं, तो इस चीजों को ध्यान में रखिएगा। ठीक है, तो वे सभी आप कंप्यूटर ऑपरेटर के भर सकते हो। अब syllabus क्या है, syllabus के बारे में बात करें तो रीजनिंग आपका है, देखो जीएस आपका जनरल वही है जो आपसे पूछा जाता है, सामान्य विज्ञान, इतिहास, भूगोल, बाकी प्रशासनिक व्यवस्था यूपी का दिया गया है, वस्तु सेवा कर, अंतर्राष्ट्रीय संगठन, समसामयिक विषय, करंट अफेयर, ये सब। बाकी रीजनिंग का syllabus है, 40 क्वेश्चन यहां से आएगा। और कंप्यूटर आपका सबसे टर्निंग पॉइंट जो आपका ये बेसिक कंप्यूटर है और ये सभी एडवांस है। एक यूनिट आपका बेसिक का है, ये भी एडवांस ही है, algorithm, flow chart advance portion होता है। अब जैसे डेटा ऑर्गेनाइजेशन, डेटाबेस मैनेजमेंट, ये सब आपको पढ़ना है तो ये एडवांस पोर्शन है। PC software and office automation पढ़ना है, ये भी एडवांस पार्ट है। ये प्रोडक्टिविटी एक्टिविटी टूल पढ़ना है, यूनिक्स, यूनिकोड, ये सब आपके एडवांस है। कंप्यूटर नेटवर्क, इंटरनेट, ये आपका जनरल चीज है। Emerging technology and web publishing, ये आपका एडवांस है। अब बुलियन अलजेब्रा, ये एडवांस है। डेटा स्ट्रक्चर आपको एडवांस मतलब कंप्यूटर पढ़ना पड़ेगा। तो इसके लिए जिनको भी तैयारी करना है, टीम के द्वारा कोर्स चलाया जा रहा है कंप्यूटर का, आप computer operator का आप यहां से जुड़ सकते हैं, बेहतरीन तरीके से आपकी तैयारी होगी। यूपीपी कंप्यूटर ऑपरेटर और यूपीएसआई एसआई दोनों में से अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो कॉम्बो भी ले सकते हैं, सिंगल किसी से डेडिकेटेड तैयारी करना चाहते हैं तो ले सकते हैं। बहुत बेहतरीन तरीके से आपका syllabus कंप्लीट कराया जाएगा और उसमें आपको वीडियो क्लास, नोट्स और क्विजेस दिए जाएंगे। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। क्लासेस आपकी 8 तारीख से स्टार्ट होंगी। जिनको रजिस्ट्रेशन कराना है तो अभी 799 प्लस जीएसटी है, अभी आपका ये जीएसटी ऑफ चल रहा है, तो आप रजिस्ट्रेशन करा के बैच में एडमिशन ले सकते हैं। और क्लासेस का जो है, क्लासेस जब 8 तारीख से स्टार्ट होंगी तो उन्हें आप पढ़ सकते हैं। बाकी डेमो पर्पस से जिनको देखना है तो यूट्यूब पे बहुत सारी क्लासेस मैंने लिया है, वहां से आप डेमो पर्पस से देख सकते हैं। तो चलिए इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेता हूं। मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए। अगर कोई समस्या है, कोई दिक्कत है, कोई क्वेरी है तो आप इस वीडियो के कमेंट में जरूर बताइए।